तो स्वागत भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल KPM Fantasy Expert पर और आज की इस वीडियो में आपके लिए कवर करने वाला हूँ जो यूगांडा मैंस कबड़ी लीग है इसका भाई जो आज के दिन का पहला मैच और टुरुनामेंट का 41 मैच जो की खेला पार्ट आपको skip नहीं करना है अदर्वाइस इसमें आपका ही लोस हो जाएगा क्योंकि यापर देखिए 35 रुपे की तो सिंपल सी GL लगी हुई है तो GL की 5 टीम आपको मैं बताऊंगा उनमें कौन से 5 ऐसे प्लेर रहेंगे जिनने आप CVC रोटेट कर सकते हो इस मैच में ठ क्योंकि वो आपको टेलिग्राम चैनल पर दी जाती है तो टेलिग्राम चैनल जरूर से जोइन कीजिएगा लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और फर्ष्ट कोमेंट में मिल जाएगा अगर माद लो बाई चान्स लिंक वर्क ना करे तो आपको क्या करन न है और वहाँ पर आपको search का icon दिखेगा search करोगे आप at the rate kpm official ठीक है जैसे आप ये search करोगे आपको हमारा channel दिख जाएगा same by इसी channel पर आपको आकर join हो जाना है अभी currently अगर बात करें तो आप देख सकते हो 11.9 के की family हमारी telegram पर complete हो चुकी है तो अगर आप भी हमारी telegram family का part बनना चाहते हो तो join कर लीजेगा क्योंकि याँ पर आपको almost every match जो भी मैं cover करता हूँ final team में यहीं पर देता हूँ अभी अगर बात करें big bash की तो big bash में आपके भाई ने जबरदस्त winning करवाई है आप यहाँ पर देख सकते हो मतलब single ended यहाँ पर one sided हमने winning किया हाँ कुछ है contest हमने हारे भी है क्योंकि भाई हमारे captain की bowl पर दोख है चिल्ट रोब है एक ही match में यार otherwise one sided clean sweep था कोई single contest भी नहीं आरता बट फिर भी overall बैतरी इन profitable result रहा और screenshot आप winning screenshot आप देखी सकते हैं यहाँ पर लगाता है आपको ultra clean sweep matches यहाँ पर मिलते रहते हैं तो GL teams यहाँ पर मिलेंगी प्लस small league की जो final update होगी वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी अब बात करें वाई दोनों इटीम्स की तो मैं आपको एक बार points table की तरफ लेकर चलूँगा वाँ पर दिखा देता हूँ कि कौन सी teams की क्या कुछ performance अभी यहाँ पर है यहाँ पर अगर आप देखोगी तो sharks कबड़ी giants ने 6 match खेले एक match जीता है और 5 match यहाँ पर हार के आ रहे हैं और सबसे नीचे लगे हुए है point stable में टीव light की अगर बात करेंगे तो 6 match में से 4 match जीता है 22 प्लस बाइस का score difference है और अभी number 4 की position पर है लेकिन भाई ठीक ठाक performance अगर नहीं दी तो भाई नीचे आहा सकते है ठीक है तो यह चीज आपको ध्यान में रखने है अब अगर बात करें भाई दोनों टीम्स के starting 7 की तो आपर clear favorite मैं मान के चलूँगा टीव light को बाकी sharks की तरफ से जो एक दो player important रहेंगे वो मैं आपको update में बता दूँगा अभी तो यह चीज आपको ध्यान में रखने कि इनके जो players है वो rotation में काम आएंगे और इनके players आपको मतलब ज़्यादा player आप यहां से two lights के लेकर चलना अब चलिए बाई मैं आपको starting seven बता देता हूँ पहले sharks cover designs की तो उसमें जे नामू तेते अगर खेलते हैं तो GL mini GL में try कीज़ेगा वहीं अगर बात करें यह बुसुलवा की again GL mini GL के लिए अच्छे player रहेंगे MN Binkota की बात करें तो आप देख सकते हैं M Binkota लगाता ठीक ठाक performance दे रहा है और यहां पर भाई आपके लिए बैतरीन तरीके से all round खेल दिखाता मिलेगा यहां पर आप देखे 8 touch point एक bonus point प्लस एक tackle भी करके दिया था important player है यहां पर बीच-बीच में काफी बैतरीन performance दे रहा एक बैतरीन all rounder का काम आपके लिए करेगा तो must have भी कि यहां से आपके लिए रहेगा एक मातर player जो defense section से मैं लेके जाऊँगा शाक्स कबड़ी जाइन्स का अब अगर बात करें old rounder section में तो यहां पर आपको एक player दिखेगा M.Wenday का नाम से बहुत ही शांदार player है again एक बहुत ही बैतरीन old rounder लगातार आपके लिए अच्छी खासी performance करता दिखेगा जरूर से आप इने भी अपनी team में रखेगा इसके अलाव एक बुसुलवा की बात करें तो GL, MINI, GL में rotation में एक आदी team में try कर लीजेगा अगर नहीं भी try करोगे तो कोई दिख्कत वाली बात नहीं है बात कर लेता है आपर rating section में यहां पर भी आपको दो player बैतरीन दिखेंगे दो player में से कोई एक player आप ले सकते हो अगर लेना चाहो तो बाकी ना भी लेना चाहो तो कोई दिख्कत वाली बात नहीं है पांस दोगा भी ratio आप बना सकते हो यहां से अगर बात करें तो तो मुसीमे की बात करें तो ठीक ठाक player है जीयल मीनी जीयल में ज़्यादा अच्छा रहेगा लाश्ट के दो match बहुत ज़्यादा गटिया गए इसके अलाव भाई अच्छी performance दे रखी है इसका क्या है कि जिस match में flop होता है भाई माइनस में point लेके आता है ठीक है यह आप ध्यान में रखेगा अगर यह pit गया है ना तो मालो आपकी team पूरी pit सकती है लेकिन यह चल गया है ना तो one sided winning भी आपकी हो जाएगी अब यहापर आप बात करें एन की गोजी की एक last match को अगर आप निकाल दो तो तीन match खेले जिसमें से दो match में चार match के लिए जिसमें से तीन match में अच्छी performance बंदे ने दे रखी है ठीक है तो आपके लिए important player रहेगा और मेरे हिसाब से यहाँ से ना इनका जो role ना वो बहुत ही शांदार रहेगा क्योंकि rating में यहाँ पर इनका कोई main player नहीं चल रहा M N देका की बात करें ठीक ठाक player चल रहा है बाकी यहाँ से बात करें M Binto का यह बाई defense में थोड़ा ज्यादा अच्छा है यहाँ से अगर बात करें तो second raider का काम है वो N किगोजी करता दिखेगा तो आप इनने try कर सकते हो ठीक है अब अगर बात करें सामने वाले team की यहने की twilights की तो यहाँ से बाई पहले defense की तरफ चलेंगे इनकी तरफ से akampurira आपको दिखेंगे जो लगातार अच्छा खेल रहे है मश्टाव पिक even CVC का बैतरीन option रहेगा यहाँ पर आप देखें रेडिंग में भी last match में अच्छे points मिले थे अब यहाँ पर एक चीज आपको ज्यान में देनी है मैं आपको बताता हूँ ठीक है यहाँ पर देखें जो last match में इनने रेडिंग ज़्यादा मिली थी तो captaincy का safe option पी मुसूंगा 100% रहेगा अभी के लिए मैं इन्हें अपने team में भी लेके चलूँगा बाकि final team में हो सकता बाई GL mini GL में मतलब आप इन्हें एक आदी GL mini GL में ड्रोप करके risk ले सकते हो बाकि ड्रोप तो मास्ट के दो मैच खेलें बैटरीन खेला बीच में एक situación में जरी थे अब जाएगा बेखें सिरीच आपको अच्छे प्रोपकर टीम में अपनोगी लेजियेगा all rounder section में already मैंने आपको बताई दिया P musungu important रहेगा यहां से अगर बात करें तो I kiraga और S mutabhi तो यह दोनों player आपके लिए important रहेंगे S mutabhi को last 2 matches में मतलब थोड़ा सा average performance मिला otherwise by starting के matches में काफी गजब खेल कर आ रहा है और आपके लिए must topic रहेगा बात कर लेते हैं अब team की पूरे preview की तो team में आपको बना के दिखा देता हूँ यहां से अगर बात करें तो देखे A akampurira important रहेंगे M bin kota important रहेगा नीचे अगर आप चलोगे तो H mabobo हमारे लिए important रहेगा यहां से M vendeka P musungu दोनों mustapik हो जाएंगे यहां से अगर बात करें तो I kiraga और S मुटे भी यह दो पले रमाल टीम में रहेंगे तो 5-2 का ratio मैं अभी लेकर चल रहा हूँ अगर आप थोड़ा सा risk taker हो तो आप यहां से M bin kota की जगह पर एक आदी GL team में ओ तुमूसी में को try कर जिएगा या फिर नीचे अगर आप चलोगे तो यहाँ पर N की गोजी को आप try कीजिएगा ठीक है C VC की बात कर लेते हैं Captain से अभी मैं P मुसुंगों को दूँगा VC की अगर बात करें तो I kiraga भी आपके लिए अच्छा VC रहेगा main game rating का है बट defense में भी अच्छे खासे मैं आपको बताना भूलगा CVC के option में M Vendeka M Vendeka को भी आप as a CVC try कर सकते हो बहुत ही शांदार player है मतलब all round performance देता है लेकिन dictat क्या है weak team के against में performance ज़्यादा अच्छी आते है strong team जैसे कि star pirates थी आपर भाई यह completely flop हो गया यही एक reason है कि इनको यहाँ पर मसा का जो इस season second number या third number पर दिखेगी आपको position में इनके सामने flop हो गया तो यह एक आपको चीज ध्यान में रखनी है एक मातल strong team जिनके सामने performance आई थी वो थी जकाना super bullets ठीक है तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो S Mute B को आप GL Mini GL के एक आद टीम में try कीजेगा बाकी जो 5 player वो आपको बता देता हूँ इनको आप try कीजेगा बहुत ही शांदार player है यह 5 player में से कोई 2 player आपको सबसे ज़्यादा point लेते दिखेंगे तो यह चीज आपको द्यान में रखनी है अगर proper team चाहिए तो टेलिग्राम चैनल जोइन कीजेगा लिंक नीचे description में वीडियो के first comment में और वीडियो को यार लाइक नहीं करते हो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल पर पहली पार आयो सब्सक्राइब कर लीजेगा मैं मिलता हूँ आपसे मैश टाइम पर टेलिग्राम चैनल पर तब तक के लिए जैहिंद वंदे मातरम